सो हाय गाइस आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टोन क्रॉप में। आज हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं dog chain विद पटा और उसके साथ ही डॉग के खाने खाने के लिए बर्तन, जिसको हम फ़ीड बॉल भी कह देते हैं। आज हम लोग लेकर आए हैं आपके लिए अलग अलग साइज़ में dog chain विद पटा। आपको अभी दिखाते हैं, जैसे कि हमारे पास पहले नंबर पे है, ये देखिए, गोल्डन कलर में, गोल्डन कलर में चेन है और ये सबसे छोटे डॉग के लिए है और उसके साथ ये हम पटा ये भी लगा सकते हैं और ये घुंघरू वाला पटा भी लग सकता है इसके साथ। वैसे ज़्यादातर लोग विदाउट घुंघरू ही यूज़ करते हैं क्योंकि घुंघरू वाले से क्या होता है कि डॉग सिर्फ घुंघरू की आवाज़ ही सुन पाता है, लेकिन कोई और आवाज़ नहीं सुन पाता। इसलिए मोस्टली लोग घुंघरू के बिना ही डालते हैं, लेकिन कुछ लोगों को शौक़ होता है कि घुंघरू वाला डालना तो वो घुंघरू वाला डाल लेते हैं। और इसके साथ छोटे डॉग के लिए लोग ये चेन भी डालते हैं कि पटे की जगह पे ये चेन ही डाल देते हैं, ये भी बहुत अच्छी लगती है। बट इसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि जो छोटे पपीज़ होते हैं वो चेन को निकाल देते हैं, तो इसके लिए पटा ही बेस्ट रहता है। उसके बाद हमारे पास आता है थोड़ा इससे बड़ा साइज़, ये देखिए, ये ऐसे चेन होती है ये, और इसका ये लॉक होता है। ये देखिए, इसको हम पटे की इस चीज़ में डाल सकते हैं। ये देखिए, ऐसे ही तैयार हो जाता है। और उसके बाद हमारे पास आता है इससे थोड़ा सी हैवी संगली होती है, जैसे थोड़े डॉग जो हैवी डॉग होते हैं उनके लिए ये चीज़ चलती है। देखिए, जो इसकी मोटाई है उससे काफ़ी मोटी है। ये भी इस तरह से ऐसे लग जाता है। और उसके बाद हमारे पास आता है ये चीज़, ये उन डॉग्स के काम आता है जो बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं। इसका भी लॉक बहुत अच्छा है और जो इसका पट्टा है वो पट्टे की क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। जैसे ये हमने पहले देखा था, ये तो था डबल पटा, दो पटों को जोड़कर एक पटा बना हुआ था, लेकिन जो ये है ये चार पटों को जोड़कर एक पटा बना हुआ है। बहुत हैवी क्वालिटी है, देखिए आप देख सकते हैं। और इसका साइज़ भी बहुत बड़ा होता है। ये ज़्यादातर उन डॉग्स के लिए यूज होता है जो बहुत ज़्यादा ज़ोर मारते हैं और बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। ये देखिए, इसमें भी हमारे पास आता है कि कई लोग ये चेन डालते हैं पटे की जगह। ये देखिए, कई लोग पटे की जगह ये चेन डाल लेते हैं, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है।
और इसके अलावा हमारे पास आज हैं डॉग के खाना खाने के लिए बर्तन, जिसको हम फ़ीड बॉल भी कह देते हैं। ये देखिए, ये सबसे छोटे डॉग के लिए। और उसके बाद ये आता है, मेरे पास आज दो नंबर ख़त्म था, एक नंबर के बाद सीधा तीन नंबर है ये। ज़्यादातर वैसे तीन नंबर ही यूज़ होता है, दो नंबर और एक नंबर बहुत छोटा रह जाता है। ये तीन नंबर है और ये चार नंबर है। ये देखिए, सारा ये स्टेनलेस स्टील होता है, ख़राब नहीं होता। तो चलिए गाइस, अब हम लोग इसके प्राइस की बात कर लेते हैं। जो हमने सबसे पहले संगली देखी थी गोल्डन वाली, ये आपको पड़ेगी सौ रुपये की रेंज में पड़ेगी और इसके साथ जो पटा है वो पड़ेगा आपको बीस रुपये की रेंज में। उसके बाद जो हमारे पास सेकंड नंबर पे था ये वाला, ये आपको पड़ेगी वन ट्वेंटी की रेंज में और इसके साथ जो पटा है घुंघरू वाला वो पड़ेगा आपको थर्टी रुपीज़ का। और इसके साथ ही जो हमारे पास थोड़ी सी हैवी संगली थी, इसका प्राइस आपको पड़ेगा वन फिफ्टी और जो पटे का प्राइस है वो पड़ेगा आपको फोर्टी रुपीज़। और जो हमारे पास सबसे हैवी वाला पीस पड़ा था वो आपको पड़ेगा टू हंड्रेड का और जो इसका पटा है वो पड़ेगा आपको सेवेंटी रुपीज़ का। इसके अलावा जो हमने डॉग के फ़ीड बॉल देखे थे उसका भी देख लेते हैं। जो हमारे पास एक नंबर बाउल था वो आपको पड़ेगा हंड्रेड की रेंज में और जो तीन नंबर बाउल था वो वन फिफ्टी का पड़ेगा और जो चार नंबर बाउल है वो आपको टू हंड्रेड का पड़ेगा। तो चलिए ओके गाइस, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। हमारी न्यू न्यू अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हम ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालते रहते हैं।